Good morning everyone और आपका दुबारा से स्वागत है हमारे ProMark के interactive panel training का session आज हम देखेंगे कि हम अपने panel को, whiteboard को हम किस तरीके से तीन हिस्से में बांड सकते हैं और यह बहुत useful यह एक feature है जिसे कि तीन बच्चों को एक ही time पे हम बुला सकते हैं और तीन बच्चे independent of each other आप यहाँ पे काम कर सकते हैं तो आप देखें यह हमारा जो whiteboard है, हम इस whiteboard पे हम जाते हैं और नीचे दिए गे जो icons हैं, इसमें जो three dots वाल icon आप इसको दबाते हैं और इसमें हमारा यह splitboard mode जो है वो active हो जाता है और यह देखें जैसे कि यहाँ पे तीन हिसे में हमारा बन गया और हम इस पे हम लिख सकते हैं और यह हमने different color चूज किया है, यहाँ पे हम इसको यहाँ पे भी लिख सकते हैं और यहाँ पे भी हमारा जो different color हमने चूज किया, यहाँ पे हम लिख सकते हैं यह हमारा split mode feature है हमारे RSP model में और हम दुवारा home screen में जाने के लिए हम इसको हम ऐसे हम दबाएंगे